नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। आशा करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और एकदम ज़बरदस्त होंगे। आज मैं आप लोगों के पास अपनी एक नई रेसिपी की वीडियो लेके आई हूँ, जो कि है मटर पनीर की रेसिपी। वो तो सारे लोग अपने घर में बहुत ही अच्छे तरीके से बनाते होंगे, लेकिन मैं किस तरीके से बनाती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ जो हम लोगों को घर में ही हमेशा उपलब्ध हो जाते हैं, उसके लिए बाज़ार में जाके माथापच्ची करने की कोई ज़रूरत नहीं है और एकदम ढाबा स्टाइल ही वो रेसिपी रहेगी और एकदम हेल्थ कॉन्शियस भी। तो चलिए चलते हैं वीडियो में।
यहाँ मैंने कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल लिए हैं, दो तीन इलायची ली है, छोटी इलायची, हरी इलायची, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक तेज पत्ता लिया है और आठ से दस काली मिर्च के दाने लिए हैं। और मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को स्लाइस करके कढ़ाई में डाला है और इसको चला रही हूँ।
फिर मैंने यहाँ चार मीडियम साइज़ के ही, ना ही ज़्यादा छोटे ना ही ज़्यादा बड़े, मैंने यहाँ चार टमाटर लिए हैं, जो कि मैं वो भी इसमें डाल दूँगी। मैंने प्याज और टमाटर दोनों रफली चॉप किए हैं क्योंकि हमको फिर इसको ग्राइंडर में पीसना है। गलने के लिए हम लोग इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे ताकि ये अच्छे से गल जाए। इसे ढक देंगे। जब तक हम लोग ये हो रहा है हमारा, हम लोग पनीर कट करके रख लेते हैं।
आपको जैसा छोटा बड़ा चाहिए साइज़ उसको कट कर लीजिए। हम इसको चला के देख लेंगे कि गला है कि नहीं। एकदम गल गया है। अब हम इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। मिक्सी के इस जार में डाल दूँगी। इसमें से हम लोग क्या करेंगे, बेल हम इसको ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे मिक्सी में।
उसी कढ़ाई में दोबारा हम लोग इस पेस्ट को जो हम लोगों ने अभी बनाया था, उसको डाल के और दोबारा से हम लोग उसको पकाएँगे। उसमें फिर मैं पानी डाल के और उसको जार में जितना लगा हुआ है उसको दोबारा से हिला के और कढ़ाई में डाल दूँगी।
एक चम्मच हम लोग जीरा पाउडर डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हम लोग किचन किंग का मसाला डालेंगे। और थोड़ा सा फ्लेवर के लिए और कलर के लिए मैं इसमें Kashmiri red chilli powder add कर रही हूँ। और थोड़ा सा ही मैं इसमें एकदम थोड़ा सा मैं इसमें फ़ूड कलर डाल रही हूँ, जिससे इस ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आएगा। फिर इसको हम लोग मिक्स कर देंगे।
और पाँच से दस मिनट इसी में हम लोग पकाएँगे इसको। थोड़ा सा ग्रेवी मुझे गाढ़ी लग रही है, इसलिए मैं इस मिक्सी के जार में हम लोगों ने पीसा था, इसी में दोबारा मैं थोड़ा सा पानी लेके और इसमें ऐड करूँगी, ताकि जो इसमें मसाला लगा हुआ है वो भी वेस्ट ना हो और हमारी ग्रेवी भी थोड़ी सी पतली हो जाए। ज़्यादा नहीं करना है, ज़रा सही करना है। फिर हम लोग इसको पाँच से दस मिनट ढक के थोड़ा सा पका लेंगे। वैसे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है क्योंकि वैसे ही प्याज टमाटर हम लोग पहले ही पका चुके हैं। थोड़ा सा इसको ढक के हम लोग पकाएँगे पाँच से दस minute low to medium flame पे फ्लेम पे। दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब हम लोग ग्रेवी को चेक कर लेते हैं कि हमारी ग्रेवी कैसी हो गई है। देखिए, इसमें कलर भी बहुत अच्छा आ गया है और ग्रेवी हमारी पक भी चुकी है और ग्रेवी की कंसिस्टेंसी भी देखिए ठीक है। मैं आपको नज़दीक से दिखा देती हूँ। अब हम लोग इसमें जो हम लोगों ने फ्रोज़न मटर बॉईल करके रखे थे, मैं उसको इसमें डाल दूँगी। और मैं ये जो पनीर के पीसेस थे, वो भी मैं एक एक करके इसमें डाल दूँगी। और उसको हल्के हाथों से मैं मिक्स कर दूँगी।
पीछे बच्चों की आवाज़ आ रही है, उसको आप लोग इग्नोर करिएगा प्लीज़, क्योंकि बच्चे तो हैं, बिना बोले रह नहीं सकते।
यहाँ हमने प्याज टमाटर जब हम लोग पका रहे थे, उस समय भी हम लोगों ने इसमें नमक डाला था, तो उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग नमक डालेंगे। पहले से हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा टेस्ट कर लेंगे ग्रेवी को कि कैसी है।
मैं इसमें घर की ताज़ी मलाई डाल रही हूँ, एक बड़ा चम्मच। इसको मिक्स कर लेंगे हम लोग। और दो मिनट के लिए ढक के रख देंगे। स्वाद अनुसार मैं इसमें थोड़ा सा और नमक ऐड कर रही हूँ। बस। और बस हल्के हाथ से मैं इसको एक बार स्टर करूँगी और दो मिनट के लिए ढक के पका लूँगी। हम लोग चेक करके देख लेंगे। हमारा मटर पनीर तैयार हो गया है। देखिए, है ना एकदम जिस तरह से रेस्टोरेंट में मिलता है उस तरह से। ग्रेवी भी उसी तरह की है, कलर भी उसी तरह का है और मैं आशा करती हूँ कि टेस्ट भी वैसा ही होगा। कम मसालों में, कम इंग्रेडिएंट्स में हेल्दी और घर का बना हुआ फटाफट बनने वाला मेरा मटर पनीर की मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ बताइएगा। अब मैं इसकी प्लेटिंग करके दिखा देती हूँ आप लोगों को और गैस की फ्लेम को बंद कर देती हूँ। देखिए, है ना एकदम रिच लग रही है ना देखने में। देखिए।
देखिए कितनी मस्त लग रही है मेरी ये मटर पनीर की सब्ज़ी। प्लीज़ अगर आप लोगों को ये पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि जब नेक्स्ट वीडियो आए तो आप लोगों को पता चल सके और आप लोग मेरी वीडियो को देख सके। तब तक के लिए टिल then bye bye और अपना ख्याल रखिएगा।